रहा है बॉयज थिंक्स, ठीक है, कि क्या करेंगे, आठ रुपए का सामान लेंगे, दो रुपए अपना कमीशन कट जाए। सर किसी को किसी की सुपारी ले लें, गोली ले गोली मार दें किसी को पैसा कमाने के लिए, तो वो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी। बिल्कुल इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी। जितने भी लोग हैं, अब हमने सामान बना दिया, बना के लोगों में डिस्ट्रीब्यूट भी तो करना होगा, क्योंकि रिसोर्सेज क्या है बच्चे, स्केयर हैं। पता करते हैं कि भाई रॉ मटेरियल कहाँ पे सस्ता मिलेगा, हम किसको सामान बेच सकते हैं, ठीक है, कैसे कौन सी टेक्निक यूज़ करनी चाहिए, कितनी कॉस्टिंग है, कहाँ पे सामान सस्ता मिलेगा। Hello everyone, my name is Mayank Singh और आप देख रहे हैं commerce and fun, जिस पे टीचर आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना आज पहला chapter, introduction to statistics. Introduction to statistics chapter के साथ ही हम क्या करेंगे, इसका जो सेकंड चैप्टर है nature and significance of statistics, वो पार्ट भी कवर कर लेंगे, क्योंकि फर्स्ट चैप्टर की इतनी औकात नहीं है भाई कि उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाई जाए। छोटा सा टॉपिक है दस पंद्रह मिनट का, तो दोनों को कंबाइन करके हम क्या करेंगे बच्चे, एक पूरा ये वन शॉट तैयार करेंगे और इस पूरी वीडियो में हम क्या करेंगे, फर्स्ट एंड सेकंड चैप्टर को पूरा अपना कवर करेंगे कि statistics होता क्या है, इसके फंक्शंस क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखेंगे। तो बातचीत काफ़ी ज़्यादा हो गई, अब चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को, लेट्स बिगिन। चलो भाई देखो, अभी तक तो हमने पूरी बातचीत कर ली, अपनी पूरी कहानी भी तुम डिस्कस कर ली कि क्या कहानी है क्या नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले ना एक छोटी सी चीज जान लेते हैं भाई, ये economics की डेफिनेशन, ये डेफिनेशन बच्चे अगर आपको आती है, सेम वही डेफिनेशन है जो डेफिनेशन हमने क्या करी है माइक्रो में करी है, वही सेम डेफिनेशन है, यहाँ पे कुछ चेंज नहीं है। लेकिन एक बार क्या करते हैं, दोबारा से इसको रिकैप कर लेते हैं कि economics होती क्या है, और इसको ना पहले हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, देन डेफिनेशन पे उतरेंगे, डेफिनेशन की कहानी को समझेंगे। तो एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे आजकल आप देख रहे हो ना टीवी में शार्क टैंक वार्क टैंक का बड़ा वो चल रहा है। शार्क टैंक पे क्या होता है, लोग आते हैं अपने आइडियाज पिच करते हैं, उनका कोई बिजनेस चल रहा होता है तो वो चलता होता है, ठीक है, और अपने आइडियाज को पिच करते हैं, अगर शार्क्स को पसंद आता है तो वो उनके बिजनेस में क्या करते हैं, पैसा इन्वेस्ट करते हैं। शार्क टैंक की आज की एक कहानी है, ठीक है। बस वही सेम कहानी हमारी क्या होगी, उसी एग्जांपल से अपने को क्लियर हो जाएगा कि भाई economics होती क्या है। Economics जनरली क्या होती है, दो प्रॉब्लम से मिलके बनती है, ठीक है। Economics देखा जाए तो दो प्रॉब्लम से मिलके बनती है। पहली चीज होती है स्कारसिटी, ठीक है। स्कारसिटी का मतलब क्या होता है, जब किसी भी रिसोर्सेज की डिमांड क्या हो जाए बच्चे, ज्यादा हो जाए और सप्लाई क्या हो जाए, कम हो जाए। फॉर एग्जाम्पल आप क्या करते हो, घर से मम्मा ने आपको दस रुपए दिए, आप दस रुपए लेके निकले, पहुंचे और पहुंच के आपने सोचा कि भाई दस रुपए का सामान लेना है, मम्मा ने कहा दस रुपए का सामान है लेते आ, ठीक है। आपके दिमाग में क्या प्लान चल रहा है, बॉयज थिंक्स, ठीक है, कि क्या करेंगे, आठ रुपए का सामान लेंगे, दो रुपए अपना कमीशन कट जाएगा, ठीक है। बट वहाँ पे दुकान पे जब पहुँचते हो तो वहाँ पे आपके साथ मतलब एकदम शॉक हो जाते हो आप। वो कहता है कि भाई ये जो सामान है इसका प्राइस बारह रुपये है। आपका दिमाग खराब हो जाता है, अरे मैं तो दस रुपये ही लेके आया हूँ, उसमें से भी दो रुपये अपने को बचाने थे। तो इस प्रॉब्लम को, इस सिचुएशन को क्या बोलते हैं बच्चे, स्कारसिटी बोलते हैं। जब डिमांड रिसोर्सेज की क्या हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है, और सप्लाई रिसोर्सेज की क्या हो जाती है, कम हो जाती है, उस चीज़ को क्या बोलते हैं, स्कारसिटी बोलते हैं। अब स्कारसिटी ना अपने साथ एक और चीज़ लेके आती है जिसको बोलते हैं प्रॉब्लम ऑफ चॉइस।
प्रॉब्लम ऑफ चॉइस। अब आपको चूज करना पड़ता है, जितने भी आपके पास रिसोर्सेज है ना उनमें से चीजों को क्या करना पड़ता है, चूज करना पड़ता है कि भाई कहानी एक्चुअल में चल क्या रही है, ठीक है। इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, शार्क टैंक के एग्जाम्पल से। लेट से मान लेता हूं मेरा नाम मयंक है, ठीक है, और मेरे पास सौ रुपए एग्जिस्ट कर रहे हैं और ये सौ रुपए मुझे क्या करने हैं, बिजनेस में इन्वेस्ट करने हैं, किसी के भी बिजनेस में इन्वेस्ट करने हैं। मैं क्या हूँ, एंजल इन्वेस्टर हूँ। एंजल इन्वेस्टर का मतलब क्या होता है, वही शार्क्स जो होते हैं हमारे, ठीक है। मेरे पास सौ रुपए हैं, सौ रुपए देख रहे हो कितना बड़ा अमाउंट है, मान लेते हैं एग्जाम्पल के लिए कोई बड़ा अमाउंट नहीं है, ठीक है, बट मान लेते हैं कि ये सौ रुपये क्या है, बहुत बड़ा अमाउंट है। मैंने भाई कहा कि मैं ये क्या करना चाहता हूँ, ये सौ रुपये कहीं पे इन्वेस्ट करना चाहता हूँ। अगर किसी के पास आइडिया है तो वो आके मेरे सामने पिच करे, मैं क्या कर दूंगा, उसके बिजनेस में ये पैसा इन्वेस्ट कर दूंगा। तो मेरे पास तीन लोग उठ के आए, सबसे पहले ए आया, फिर आए बी और सबसे लास्ट में आए सी। तीनों ने कहा कि भाई ये जो रिसोर्स है ये क्या है, स्केयर है। देखो यहाँ पे पैसे जो है वो क्या है, लिमिटेड है ना। अगर अनलिमिटेड पैसा होता तो भाई साहब Economics Economics पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ती, मैं यहाँ पे आके ना पढ़ा रहा होता ना सामने बैठ के आप लोग पढ़ रहे होते। तो यहाँ पे क्या है, जो पैसा है वो क्या है, स्केयर है। अगर मेरे पास अनलिमिटेड पैसा नहीं है ना तो सबके बिजनेस में क्या कर देता, इन्वेस्ट कर देता। अभी पैसा क्या है, लिमिटेड है, तो मुझे चूज करना पड़ेगा कि भाई मैं ए में इन्वेस्ट करूं, बी में इन्वेस्ट करूं या सी में इन्वेस्ट करूं। मुझे तीनों में क्या करना पड़ेगा, चूज करना पड़ेगा। तो मैंने चूज करने से पहले मैंने पूछा भाई अपने अपने आइडिया बता दो, क्या कहानी है क्या नहीं है आपके में। तो सबसे पहले मैंने ए से पूछा, मैंने कहा अगर सौ रुपये मैं आपके बिजनेस में इन्वेस्ट कर देता हूँ तो आप कितनी यूनिट्स की प्रोडक्शन करोगे। ए ने कहा सर अगर आप सौ रुपये इन्वेस्ट कर देते हो तो मैं ट्वेंटी यूनिट्स की क्या कर दूंगा, प्रोडक्शन कर दूंगा। मैंने कहा वेरी गुड, बट बहुत बढ़िया, लेकिन रुक जाओ थोड़ा सा बाकियों से भी बात कर ली जाए, बाकियों की जो कहानी है उसके अकॉर्डिंग क्या करा जाए, चीज़ों पे इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंट करा जाए चीज़ें। मैंने बी से पूछा भाई तू क्या कर सकता है, इसने कहा सर कुछ नहीं, मैं तो भाई साहब से थोड़ा सा ज़्यादा मतलब 25 यूनिट्स की क्या कर सकता हूँ, प्रोडक्शन कर सकता हूँ। मैंने कहा ओह वेरी गुड, थोड़ा सा तो ऊपर हुए, ठीक है। फिर मैंने कहा अच्छा रुको, इतना खुश होने की जरूरत नहीं, एक बार सी से भी डिस्कस कर लेते हैं सी की क्या कहानी है। सी ने कहा सर देखो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे 30 यूनिट्स की प्रोडक्शन कर सकता हूँ। मैंने कहा ओह बाकी दोनों तो फेल हो गए, अब तो कोई ऑप्शन ही नहीं बनता इन दोनों में इन्वेस्ट करने का, कोई ऑप्शन ही नहीं है भाई, क्योंकि क्या कर रहा है मेरा ऑप्टिमम जो मेरे रिसोर्सेज हैं उनको बेस्ट तरीके से कौन यूटिलाइज कर पा रहा है, सी यूटिलाइज कर पा रहा है। तो मैं ये पैसा कहां पे इन्वेस्ट करूंगा बच्चे, सी के पास इन्वेस्ट करूंगा। बस इसी चीज को क्या बोला जाता है, Economics बोला जाता है। Economics क्या कहता है कि जितने भी हमारे पास स्केयर रिसोर्सेज हैं, स्केयर रिसोर्सेज का मतलब क्या है, जिनमें डिमांड क्या है ज्यादा है और सप्लाई क्या है कम है, उनको कैसे बेस्ट पॉसिबल वे में यूटिलाइज करा जाए और जितने भी लोग मांग रहे हैं उनमें से सबसे बेस्ट वाले को चूज करके ये चीजें डिस्ट्रीब्यूट करना ही हमारा क्या कहलाता है बच्चे, Economics कहलाता है। तो वही Economics की डेफिनेशन बन जाती है। क्या कहता है भाई, Economics is a science that study human behaviour. Economics एक साइंस है जो क्या करती है, ह्यूमन बिहेवियर को स्टडी करती है। Which which resources in such a way that consumer can get maximum set maximum maximise their satisfaction. जो कंज्यूमर है उसको सबसे ज्यादा लेवल ऑफ क्या मिलनी चाहिए, सेटिस्फैक्शन मिलनी चाहिए। ये तो कंज्यूमर का हिसाब किताब हो गया। पहला ऑडियंस जो हमारी होता है Economics में, देखो तीन चीजें मेनली चल, दो चीजें चलती हैं, कंज्यूमर और प्रोड्यूसर, प्लस साथ में सोसाइटी भी आ जाती है। सोसाइटी के बारे में बाद में बात करेंगे।
कंज्यूमर को यहाँ पे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिल जाए, पहली चीज तो ये है। दूसरी चीज क्या है, producers can maximise their profit, ठीक है, जो प्रोड्यूसर है वो उसको भी क्या मिल जाए, सबसे ज्यादा प्रॉफिट मिल जाए, ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि प्रोड्यूसर काम क्यों करता है भाई, प्रॉफिट कमाने के लिए तो करता है, ठीक है, वेलफेयर के लिए नहीं काम करता, प्रॉफिट कमाने के लिए करता है। तो यहाँ पे उसको प्रॉफिट भी मिल जाए एंड साथ में सोसाइटी भी मैक्सिमाइज कर सके अपना वेलफेयर। बस इसी पूरी कहानी के लिए हम क्या करते हैं, economics की स्टडी करते हैं। तो ये economics की बेसिक सी डेफिनेशन है कि भाई जितने भी मेरे पास स्केयर रिसोर्सेज हैं उनको कैसे बेस्ट पॉसिबल वे में यूटिलाइज करना है स्केयर रिसोर्सेज को, ये क्या कहलाता है, उसी की स्टडी को क्या बोलते हैं, economics बोलते हैं। अब तीन एलिमेंट्स हैं हमारी economics में। सबसे पहला क्या है, कंज्यूमर है, वो अपनी सेटिस्फेक्शन को क्या करे, मैक्सिमाइज करे। दूसरा प्रोड्यूसर है, वो अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करे। और सबसे लास्ट में हमारा जो ऑप्शन आता है वो क्या आता है बच्चे, सोसाइटी को। सोसाइटी का भी क्या हो रहा हो, भला हो रहा हो। अगर ये सारी चीजें हो जाती हैं तो सिंपल सा लॉजिक है कि भाई हम क्या कर लेंगे, economics की स्टडी को अचीव कर लेंगे। ये बेसिक सी डेफिनेशन थी किसकी बच्चे, economics की। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, economics की डेफिनेशन समझ में आ गई। तो अब economics की डेफिनेशन में वही साथ में क्या आ जाता है बच्चे, स्कार्सिटी आ जाता है, इसके बारे में समझा ही दिया था, ठीक है, कि स्टार्ट स्कार्सिटी क्या होती है, जब डिमांड क्या हो जाती है रिसोर्सेज की ज्यादा हो जाती है और सप्लाई क्या हो जाती है, कम हो जाती है। वही सेम चीज यहाँ पे मेंशन कर रहा है, ठीक है। उसके बाद कह रहा है स्कार्सिटी जो है ना सारी इकोनॉमिक प्रॉब्लम का की जड़ है, ठीक है। अगर स्कार्सिटी ना हो ना तो कोई भी इकोनॉमिक प्रॉब्लम देखने को ही ना मिले, ठीक है, हर प्रॉब्लम की जड़, ठीक है, ये क्या है, स्कार्सिटी है। आगे देखो अब क्या हुआ, economics की ना सबने अलग अलग अपनी अपनी डेफिनेशन दी थी, डिफरेंट डिफरेंट लोगों ने अपनी अलग अलग डेफिनेशन दी थी। ये वही बात है, जैसे एग्जांपल के लिए आप पूछो कि भाई पढ़ाई कैसे करनी चाहिए, तो आप दस टॉपरों से पूछोगे तो सबका आंसर डिफरेंट होगा। कोई कहेगा मैं तो दिन में क्या कहते हैं चौबीस घंटे में से बारह घंटे तेरह घंटे पढ़ता था, कोई कहता था मैं दो घंटे पढ़ता था लेकिन मन से पढ़ता था, ठीक है। तो ऐसे सबके अपने अपने क्या होंगे बच्चे, सब्जेक्टिव आंसर होंगे। सेम वैसे ही economics की डेफिनेशन भी अलग अलग लोगों के अकॉर्डिंग अलग अलग रखी गई थी। तो वहीं पर स्टार्ट करते हैं। सो जो सबसे पहली डेफिनेशन economics की दी थी उनको क्या बोला जाता है बच्चे, एडम स्मिथ बोला जाता है। ये काफी इंपॉर्टेंट नाम है। मॉडर्न economics जो हमारी है उसके फादर इन्हीं को बोला जाता है, फादर ऑफ मॉडर्न economics. इनका नाम क्या है, एडम स्मिथ। एडम स्मिथ ने क्या करा था, बहुत सारी धारणाओं को चेंज करा था, बहुत सारी जो पीछे परंपराएं चली आ रही थी ना उन सबको चेंज करा था और economics की नींव रखी थी। जो मॉडर्न economics आज के टाइम पे हम पढ़ते हैं उसकी नींव रखी थी। अब कुछ बच्चे इसमें बोलेंगे इसी बंदे को मार दो काम खत्म हो जाएगा। नहीं यार, बहुत अच्छी अच्छी चीजें करी हैं एडम स्मिथ ने, ऐसे नहीं मार सकते, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली इन्होंने डेफिनेशन दी थी, ये डेफिनेशन क्या थी बच्चे, वेल्थ पे बेस्ड थी, वेल्थ पे बेस्ड डेफिनेशन थी। और इसमें मैं थोड़ा सा समझाना चाहूंगा कि वेल्थ बेस्ड डेफिनेशन क्या थी। क्या होता था, पहले लोग क्या करते थे, अगर किसी को पावरफुल होना होता था, पहले लोग सबसे पहले सब्सटेंस फार्मिंग करते थे। सब्सटेंस फार्मिंग या जीना, जीने के लिए क्या करते थे, काम करते थे। कुछ थोड़ा मोड़ा मिल गया, खा लिया, खा पी के खेल खत्म, ठीक है, ये वाली कहानी चलती थी। लेकिन क्या हुआ, थोड़े टाइम बाद लोगों को लगा पावर की भूख। पावर की भूख का मतलब क्या है कि मुझे ज़्यादा पावरफुल होना है, ज़्यादा पावरफुल होना है। तो लोगों ने क्या करा, अलग अलग रिसोर्सेज को क्या करना स्टार्ट कर दिया, उठाना स्टार्ट कर दिया। जैसे पड़ोसी का, पड़ोसी की ज़मीन है, मैं पड़ोसी से थोड़ा सा पावरफुल हूँ, मैंने मार पीट के पड़ोसी की ज़मीन छीन ली, उसके बाद किसी तीसरे बंदे की ज़मीन छीन ली, ठीक है, ये वाला पूरा कॉन्सेप्ट चलता था। तो यहाँ पे आए हमारे एडम स्मिथ। एडम स्मिथ ने कहा कि यार ये मार काट से ही सब कुछ पॉसिबल नहीं है, ठीक है, ये वॉयलेंस अपने को पसंद नहीं है, ठीक है, मैं कुछ ऐसी टेक्निक बनाता हूँ कि जिससे लोग और ज़्यादा पावरफुल हो सकें और ज़्यादा लोगों के पास पैसा आ सके। तो उन्होंने अपनी डेफिनेशन दी थी वेल्थ डेफिनेशन, जो क्या कहती थी कि हमें सामान में क्या करना चाहिए, वैल्यू एडिशन करनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल वैल्यू एडिशन का मतलब क्या होता है, जैसे एग्जाम्पल के लिए एक कोई भी कारपेंटर है, वो क्या करता है, बाजार से लकड़ी लेके आता है, या कोई आम इंसान है वो क्या करता है, बाजार से जंगल में जाता है, जंगल से लकड़ी काट के लाता है और उस लकड़ी को बेचेगा तो उसका प्राइस उसे थोड़ा सा क्या मिलेगा, कम मिलेगा। लेकिन अगर उसे अपना प्रॉफिट बढ़ाना है तो उसे सिंपली क्या करना पड़ेगा, बाजार से जो सॉरी जंगल से जो लकड़ी लेके आया है उस लकड़ी को ना अगर फर्नीचर में चेंज करके बेच दे तो क्या मिल जाएगा, उसे ज्यादा प्रॉफिट मिल जाएगा। बस इसी कहानी को क्या बोला एडम स्मिथ ने, वेल्थ डेफिनेशन बोला कि अगर आपको अपनी वेल्थ बढ़ानी है तो ऐसा नहीं है कि भाई पड़ोस वाले की जमीन छीननी ही छीननी है, ठीक है, मारकाटी करनी है, किसी को निपटा देना है, उससे पैसे ले लेने हैं, फिरौती के पैसे ये वो, ठीक है, वो सब नहीं करना है, ठीक है। अगर आपको अपनी वेल्थ बढ़ानी है तो सिंपली क्या करना पड़ेगा, वैल्यू एडिशन करना सीखना पड़ेगा। ये डेफिनेशन किसने दी थी, एडम स्मिथ ने दी थी। इनकी एक बहुत पॉपुलर बुक है जब द वेल्थ ऑफ नेशन, जो कि 1776 में आई थी, इसी में ये डेफिनेशन क्या करी गई थी, मेंशन करी गई थी। इन्होंने कहा था कि economics is a science of wealth, ठीक है, ये वेल्थ को बढ़ाने की साइंस को ही क्या बोलते हैं, economics बोलते हैं। ये पहली डेफिनेशन थी। तो यहां से हमारे तीन टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। पहला क्वेश्चन क्या बन सकता है बच्चे कि who is father of economics या who is father of modern economics, तो सबसे पहला नाम क्या आएगा बच्चे, एडम स्मिथ आएगा। दूसरा नाम क्या आएगा कि वेल्थ डेफिनेशन किसने दे रखी थी या एडम स्मिथ ने कौन सी डेफिनेशन दे रखी थी। दोनों में ऑप्शन क्या रहेगा बच्चे, अगर वेल्थ डेफिनेशन पूछ देता है तो एडम स्मिथ ने दी थी, या एडम स्मिथ ने कौन सी डेफिनेशन दी थी तो वेल्थ डेफिनेशन दी थी। प्लस एक क्वेश्चन ये बन जाता है कि भाई एडम स्मिथ ने जो बुक लिखी थी उसका नाम क्या था, तो द वेल्थ ऑफ नेशन। और ये बुक कब आई थी बच्चे, 1776 में। तो ये ऑप्शंस, ये यहां से क्वेश्चन एक एक नंबर का एमसीक्यू टाइप में बन सकता है। तो ये पहली डेफिनेशन थी वेल्थ डेफिनेशन। देन आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अगली डेफिनेशन जो दी थी वो अल्फ्रेड मार्शल ने दी थी। अल्फ्रेड मार्शल कौन है, याद है, सुना है इनका नाम, अल्फ्रेड मार्शल। अल्फ्रेड मार्शल जो है, जो भी हमने हमारी माइक्रो Economics की थ्योरीज हैं वो सारी थ्योरीज किसने लिखी हैं, अल्फ्रेड मार्शल ने लिखी हैं। इन्होंने भी आगे चल के क्या करी, अपनी एक डेफिनेशन दी। इस डेफिनेशन को क्या नाम दिया गया बच्चे, वेलफेयर डेफिनेशन नाम दिया गया। वेलफेयर डेफिनेशन का मतलब क्या है, लोग अपने वेलफेयर पे फोकस करें, ठीक है, लोग अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बेटर करें, ठीक है, मटेरियलिस्टिक चीजों पे ध्यान दें, ठीक है, और उस उसको क्या करें, ज्यादा से ज्यादा सोर्सेज को अपने पास लेके आए। इस चीज की स्टडी को क्या बोला गया था बच्चे, वेलफेयर डेफिनेशन बोला गया था, जो कि सेकंड डेफिनेशन है। अपने को ज्यादा कुछ नहीं याद करना, बस ये याद करना है कि वेलफेयर डेफिनेशन किसने दी थी, अल्फ्रेड मार्शल ने, या अल्फ्रेड मार्शल ने कौन सी डेफिनेशन दी थी, वेलफेयर डेफिनेशन। ये पहली चीज अपने को क्या करनी है यहाँ पे याद रखनी है। देन आगे बढ़ते हैं, अगली जो डेफिनेशन आती है वो स्कारसिटी पे बेस्ड होती है, जो कि अभी हम जस्ट पढ़ के आए हैं स्कारसिटी वाली डेफिनेशन, जो किसने दी थी बच्चे, लाइनल रॉबिन्स ने। और ये कब दी थी, 1932 में। जो अभी हमने डेफिनेशन पढ़ी ना कि जो रिसोर्सेज होते हैं वो क्या होते हैं, स्केयर होते हैं, ठीक है, और कैसे उनको ऑप्टिमम तरीके से यूटिलाइज करा जा सकता है, बेस्ट तरीके से यूटिलाइज करा जा सकता है, वो सारी डेफिनेशन किसने दी थी बच्चे, लाइनल रॉबिन्स ने।
देन बात करते हैं, ठीक है, सबसे लास्ट डेफिनेशन जो कि सबसे बेस्ट डेफिनेशन मानी जाती है। इन भाई साहब ने क्या करा, सर पॉल ए सैमुअल्सन ने, इन्होंने क्या करा, इन्होंने सबकी डेफिनेशन के थोड़े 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 पार्ट लिए और उन सबको कंबाइन करके अपनी एक डेफिनेशन दे दी, जिसको क्या नाम दिया गया बच्चे, ग्रोथ ओरिएंटेड डेफिनेशन नाम दिया गया। तो ये लास्ट डेफिनेशन है, ये किसने दी थी, सर पॉल ए सैमुअल्सन ने दी थी। इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग क्या होता है बच्चे, देख लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है, पहले डेफिनेशन देखते हैं, देन उसके बाद समझते हैं क्या कहानी कह रहा है कि economics is the study of how man and the society, ठीक है, मैन में यहाँ पे क्या आ जाएगा बच्चे, सारे लोग आ जाएंगे, ठीक है, जितना भी मैं वो अब फेमिनिस्ट वाला हिसाब किताब यहाँ पे मत लगाना, ठीक है, सारे लोग आ जाएंगे यहाँ पे, वुमेन मैन वैन सबकी बात हो जाएगी, क्योंकि पहले इतना ज्यादा वुमेन्स पे ध्यान नहीं दिया जाता था ना, इसलिए इन्होंने अपनी डेफिनेशन में क्या मेंशन करा है बच्चे, मैन वर्ड मेंशन करा है। And the society choose with और without the uses of money, ठीक है, ये मनी का हिसाब किताब तो अभी 200-300 साल पहले आया है, इससे पहले क्या होता था, बार्टर सिस्टम चलता था ना, तो वही चीज मेंशन कर रहा है कि सिर्फ पैसे से नहीं, पैसे के अलावा भी हम कोई सर्विस प्रोवाइड करके भी बदले में कोई सामान क्या कर सकते हैं, चूज कर सकते हैं। To employ scarce productive resources which could have the alternate uses to produce various commodities, ठीक है, ओवर टाइम, ठीक है, मतलब इसका मतलब क्या कह रहा है कि हमारे पास जितने भी रिसोर्सेज हैं, स्केयर रिसोर्सेज, जिनका यूज करके हम किसी भी चीज की क्या कर सकते हैं, प्रोडक्शन कर सकते हैं, उनको बेस्ट तरीके से क्या करना है, यूटिलाइज करना है। प्लस ये जो रिसोर्सेज है ना, ये ऑल्टरनेटिवली यूज हो सकते हैं। ऑल्टरनेटिवली यूज याद आ रहा है वहां पे, ठीक है, माइक्रो Economics में हमने पढ़ा था ना, सेंट्रल प्रॉब्लम ऑफ इकोनॉमी, और इसके तीन कॉजेज होते थे। सबसे पहला क्या होता था, ह्यूमन वांट्स आर अनलिमिटेड। दूसरा क्या होता था बच्चे, जो रिसोर्सेज हैं वो क्या होते थे, लिमिटेड होते थे। और सबसे लास्ट क्या होता था, रिसोर्सेज आर ऑल्टरनेटिवली यूज। लगभग वही सारे पॉइंट्स यहाँ पे क्या कर रखे हैं इन्होंने, मेंशन कर रखे हैं। और उसके बाद क्या कह रहा है, डिस्ट्रीब्यूट देम, ठीक है, जितने भी रिसोर्सेज हैं उनको कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना, जब रिसोर्सेज से उनसे प्रोडक्शन कर ली जाए तो उन्हें डिस्ट्रीब्यूट करना for consumption now and in future among various people, ठीक है, अलग अलग लोगों में क्या कर देना, इसे डिस्ट्रीब्यूट कर देना, ठीक है, various people and group of society, ठीक है, हर लोगों को क्या कर देना, ये चीजें डिस्ट्रीब्यूट कर देना। इसी चीज को हम क्या बोलते हैं बच्चे, ग्रोथ ओरिएंटेड डेफिनेशन बोलते हैं। मतलब देख रहे हो इसमें हल्का हल्का सा क्या हो गया, सबके थोड़ी थोड़ी सी कंक्लूजन आ गई है, स्कारसिटी भी आ गई है, वेलफेयर भी आ गई है, वेल्थ भी आ गई है। तो इसीलिए इस डेफिनेशन को क्या माना जाता है, बेस्ट डेफिनेशन माना जाता है। अगर पूछा जाए कि अमंग फोर डेफिनेशंस, ठीक है, कौन सी डेफिनेशन सबसे बेस्ट है, तो हम सीधा बोलेंगे किसकी बच्चे, ग्रोथ ओरिएंटेड डेफिनेशन, या कह सकते हो सर पॉल ए सैमुअल्सन की डेफिनेशन क्या होती है, सबसे बेस्ट होती है। बात करी जाए तो वही तीन पॉइंट्स देखे ना, स्केयर रिसोर्सेज, ठीक है, और जो रिसोर्सेज हैं वो क्या हो रहे हैं, ऑल्टरनेटिवली यूज हो रहे हैं, और ह्यूमन वांट्स भी साथ में क्या है, अनलिमिटेड है, ये इसके क्या बन जाते हैं, कुछ कॉजेज बन जाते हैं। तो यहां तक हमारी क्या हो जाती है, चारों डेफिनेशंस क्लियर हो जाती हैं। एक बारी मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, रिकैप कर देता हूँ।
सबसे पहली डेफिनेशन हमारी थी वेल्थ डेफिनेशन, जो कि किसने दी थी, father of modern economics Adam Smith ने 1776 में। दूसरे नंबर पे हमारा नाम आता है वेलफेयर डेफिनेशन का, जो कि किसने दी थी, अल्फ्रेड मार्शल ने दी थी। अल्फ्रेड मार्शल माइक्रो Economics के फादर माने जाते हैं। Then third definition Lionel Robbins की थी, वो किसने वो लाइनल रॉबिन्स की थी, जो किस पे बेस्ड थी बच्चे, स्कारसिटी पे, जो कि हम पढ़ते हुए आ रहे हैं। और सबसे लास्ट डेफिनेशन जो हमारी है वो ग्रोथ ओरिएंटेड है, सर सर पॉल ए सैमुअल्सन ने दी थी। तो ये चार डेफिनेशन टोटल अपने को देखने को मिलती हैं। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, यहां से कहानी स्टार्ट होती है, थोड़ी सी डिफरेंट कहानी, ठीक है। यहां पे क्या कहता है कि ह्यूमन एक्टिविटी की यहाँ पे बात करता है, टाइप ऑफ ह्यूमन एक्टिविटी। तो ह्यूमन एक्टिविटी को जनरली क्या करा जाता है बच्चे, दो पार्ट्स में डिवाइड करा जाता है। पहली एक्टिविटी क्या होती है, इकोनॉमिक एक्टिविटी, नाम से ही समझ में आ जा रहा है, इकोनॉमिक मतलब पैसा कमाने के लिए, जो काम पैसा कमाने के लिए करा जाए वो क्या होता है बच्चे, इकोनॉमिक एक्टिविटी होता है। अब कुछ बच्चे बीच में कमेंट कर देंगे, सर किसी को किसी की सुपारी ले लें, गोली ले गोली मार दें किसी को पैसा कमाने के लिए, तो वो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी। बिल्कुल इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी, लेकिन वो एक्टिविटी थोड़ी सी इलीगल होगी, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे क्या हो जाता है, इकोनॉमिक एक्टिविटी पहली एक्टिविटी हो जाती है जो पैसा कमाने के पॉइंट ऑफ व्यू से करी जाए, और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है बच्चे, जो ऐसे समाज के भले के लिए, ठीक है, अपने धर्म के प्रमोशन के लिए, रिलीजियस प्रमोशन के लिए, या अपनी मेंटल सेटिस्फेक्शन के लिए। आपने देखा होगा ना कई सारे लोग क्या करते हैं, चैरिटी वैरिटी करते रहते हैं, या प्यार व्यार में जो चीज़ें हो जाती हैं वो क्या हो जाती है, हमारी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी हो जाती है। तो यहाँ पे दो टाइप की एक्टिविटीज हमने डिफाइन कर रखी हैं। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सबसे पहले इकोनॉमिक एक्टिविटी की बात करी जाए तो वही सेम सेम चीज यहाँ पे लिखी है, economic activities are those activities which economic activities are those activities which are related to earn money and wealth for life, ठीक है। अपनी सारी एक्टिविटीज को परफॉर्म करते हैं, ठीक है, जिससे हमें पैसा मिल जाता है, वो हमारी क्या हो जाती है, इकोनॉमिक एक्टिविटी हो जाती है। अब इकोनॉमिक एक्टिविटी में ना हमारी कुछ टाइप आते हैं, जैसे सबसे पहला एक्टिविटी है प्रोडक्शन, फिर है कंजप्शन, फिर इन्वेस्टमेंट और डिस्ट्रीब्यूशन। हमारी बुक में इन्वेस्टमेंट को मेंशन नहीं कर रखा है, ठीक है, हम भी इसके बारे में क्या करेंगे, थोड़ा सा बस समझ लेंगे और ज़्यादा कुछ इससे डिटेल में नहीं जाएंगे। सिर्फ तीन एक्टिविटीज़ के बारे में क्या करेंगे आगे चल के हम डिस्कस करेंगे कि इकोनॉमिक एक्टिविटी में जनरली तीन टाइप दिए गए हैं, प्रोडक्शन, कंजप्शन और डिस्ट्रीब्यूशन। इन्वेस्टमेंट के बारे में मैं समझा दूंगा, लेकिन मतलब इसको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मत लेना क्योंकि बुक्स में मेंशन नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है, जो जनरली क्या होता है बच्चे, मेंटल सेटिस्फैक्शन, रिलीजियस प्रमोशन, इन सारी चीज़ों के लिए करी जाए, पैसा कमाने के मोटिव से नहीं करी जाए, वो एक्टिविटीज़ क्या होती हैं, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं। इसका आप एक ये एग्जांपल ले सकते हो, फॉर एग्जांपल जैसे मुझे भूख लगी थी तो मैंने क्या करा, जोमेटो से या स्विगी से क्या करा, आ, खाना ऑर्डर करा, ठीक है, खाना आया, ठीक है, पहुंचा मेरे घर पे, मैंने कलेक्ट करा, बदले में उसे पैसे दिए, चला गया, काम खत्म, ठीक है। इसमें क्या हुआ, सामने वाले ने पैसा कमाने के लिए ये एक्टिविटी करी थी, इस चीज़ को क्या बोलेंगे, इकोनॉमिक एक्टिविटी बोलेंगे। लेकिन इसी का उल्टा, ठीक है, एक गर्लफ्रेंड है और एक बॉयफ्रेंड है, ठीक है, गर्लफ्रेंड को रात को भूख लगी, उसने अपने बाबू को फ़ोन करा, कहा बाबू मुझे भूख लगी है। बॉयफ्रेंड, गोल्डन मौका, ठीक है, गर्लफ्रेंड के सामने प्रूफ करना है ना कि भाई तुम्हारा बॉयफ्रेंड है, तुम्हें किसी चीज के लिए तरसने की जरूरत नहीं है, रात के बारह बजे भी तुम्हारा बाबू तुम्हारे लिए खाना लेके पहुंचेगा। बाबू निकले, बाबू ने अपनी बाइक उठाई, स्कूटी उठाई, जो भी उठाया, पहुंचे, ठीक है। अगर ये भी नहीं है तो कैब कर ली, कैब करके पहुंचे, सामान खरीदा, कोई भी खाने पीने की चीज़, खाने पीने की चीज़ लेके बाबू के दरवाजे पे पहुंचे और वहां पे जाके बाबू को खाना प्रोवाइड करा। बदले में बाबू ने कुछ दिया क्या? कुछ नहीं मिला, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये अपने प्यार के लिए, ठीक है, प्यार के लिए क्या कर रहे हैं, ये एक्टिविटी परफॉर्म कर रहे हैं। तो इस एक्टिविटी को क्या बोलते हैं बच्चे, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती हैं। क्लियर है? तो सबसे पहले इकोनॉमिक एक्टिविटी, जिसमें तीन टाइप की एक्टिविटी आएंगी, प्रोडक्शन, कंजप्शन और डिस्ट्रीब्यूशन। साथ में इन्वेस्टमेंट भी आती है, बुक में नहीं मेंशन कर रखी, कोई बात नहीं, ठीक है। और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है, जो सिर्फ क्या करी जाती है, पैसा कमाने के मोटिव से ना करी जाए। अब आगे बढ़ते हैं, कुछ छोटी मोटी टर्म्स आती हैं, इन सारी टर्म्स के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहला, पहली टर्म क्या है बच्चे, कंज्यूमर है। ये हम पढ़ते आ रहे हैं बचपन से। कंज्यूमर, कंज्यूमर कौन होता है भाई? Is one who avail और consume goods and service for the satisfaction of his want. अपनी वांट को पूरा करने के लिए चीजों की कंजप्शन करता है, उसे क्या बोल देते हैं भाई, कंज्यूमर बोल देते हैं। ये पहला इंसान हमारे उसमें निकल के आता है। दूसरा कौन होता है भाई, प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर क्या होता है, वो रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में क्या कर देता है, चेंज कर देता है। किस लिए? इनकम कमाने के लिए या प्रॉफिट कमाने के लिए। उसको क्या बोलते हैं, प्रोड्यूसर बोलते हैं। तो यहां पे कहता है producer is one who produce goods and service for the generation of income. Income generate करने के लिए चीजों को क्या करता है, गुड्स एंड सर्विस को प्रोड्यूस करता है। उसके बाद अगला नंबर आता है हमारा, ठीक है, अगला नंबर आता है हमारा किसका, सर्विस होल्डर, ठीक है। दो चीजों पे, इन दोनों पे डिस्कशन होगा, ठीक है, सर्विस होल्डर और सर्विस प्रोवाइडर, दोनों पे बात करी जाएगी कि क्या दोनों में डिफरेंस होता है, एक सर्विस प्रोवाइडर और एक सर्विस होल्डर, ठीक है। अब ध्यान से देखना, ठीक है। एक वकील है, उसने अपनी पूरी आ, क्या कहते हैं, जो भी एलएलबी एलएलएम जो भी थी अपनी पढ़ाई वो पूरी करी, और उसने क्या करा, एक फर्म ज्वाइन कर ली, किसी के अंडर काम करने लग गया, ठीक है। जब किसी के अंडर काम करने लग गया तो उस बंदे को क्या बोला जाता है बच्चे, सर्विस होल्डर बोला जाता है। मतलब जो भी उसकी सर्विसेज है वो क्या करता है, किसी के अंडर परफॉर्म करता है, उसे हम क्या बोलते हैं, सर्विस होल्डर बोलते हैं। दूसरा नाम जो हमारे सामने आता है वो क्या होता है बच्चे, सर्विस प्रोवाइडर का होता है। सर्विस प्रोवाइडर कौन होता है, जो इंडिपेंडेंट अपना काम करे। आप जाओगे ना कभी कोर्ट वोर्ट में तो वहां पे देखोगे बहुत सारे वकील बैठे होते हैं। आप क्या करते हो, किसी भी एक वकील को चूज करते हो एंड then चीजों को क्या करते हो, परफॉर्म करते हो। तो उसे क्या बोला जाता है, सर्विस प्रोवाइडर बोला जाता है। क्या बोला जाता है, सर्विस प्रोवाइडर। जो किसी दूसरे पर्पस के लिए क्या करता है, काम करता है, उसे सर्विस प्रोवाइडर बोला जाता है, ठीक है। तो ये दो चीजें चलती हैं, ठीक है। Uh, सबसे पहला क्या होता है, सर्विस होल्डर। सर्विस होल्डर क्या होता है, जो किसी दूसरे के अंडर रह के काम करता है उसे सर्विस होल्डर बोला जाता है, और जो इंडिपेंडेंट काम करता है उसे क्या बोलते हैं, सर्विस प्रोवाइडर बोलते हैं। देन आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अच्छा, इस पे जाने से पहले थोड़ा सा इन तीन टॉपिक्स के बारे में डिस्कस कर लिया जाए जो हमने यहाँ पे देखा था इकोनॉमिक एक्टिविटी में। सबसे पहला क्या था, प्रोड्यूसर, प्रोडक्शन। प्रोडक्शन एक ऐसा प्रोसेस है भाई जिसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, रॉ मटेरियल्स को फिनिश गुड्स में क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं बच्चे, प्रोडक्शन बोलते हैं। देन आता है कंजप्शन। कंजप्शन क्या होता है, जो भी गुड्स एंड सर्विस है अपनी सेटिस्फैक्शन के लिए कंज्यूम करने वाले प्रोसेस को क्या बोलते हैं बच्चे, कंजप्शन बोलते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, लोगों के बीच में, ठीक है, जितने भी लोग हैं, अब हमने सामान बना दिया, बना के लोगों में डिस्ट्रीब्यूट भी तो करना होगा, क्योंकि रिसोर्सेज क्या है बच्चे, स्केयर हैं। तो स्केयर रिसोर्सेज को लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करने का काम, भाई किसको मिलना चाहिए सामान, किसको नहीं मिलना चाहिए, इस प्रोसेस को क्या बोला जाता है बच्चे, डिस्ट्रीब्यूशन बोला जाता है। इन्वेस्टमेंट की क्या कहानी होती है भाई, अपना फ्यूचर सेव करने के लिए हम कुछ पैसे में क्या कर देते हैं, कुछ एसेट्स में इन्वेस्ट कर देते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। ये सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से इन्वेस्टमेंट की कहानी आ जाती है। तो यहां तक हमारा फर्स्ट चैप्टर क्या हो जाता है, यहाँ पे खत्म हो जाता है। पूरे चैप्टर में हमने क्या करा, सबसे पहले डेफिनेशन देखी, चार डेफिनेशन देखी, देन उसके बाद हमने देखा इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है, देन उसके बाद हमने देखा कि भाई इकोनॉमिक एक्टिविटी के तीन टाइप होते हैं, कौन कौन से बच्चे, प्रोडक्शन, कंजप्शन और डिस्ट्रीब्यूशन। सबसे लास्ट में हमने क्या देखा, सबसे लास्ट में हमने कुछ नाम देखे, ठीक है, कौन कौन से नाम थे भाई, आ, सबसे पहला क्या था, कंज्यूमर, प्रोड्यूसर और सर्विस होल्डर और सर्विस प्रोवाइडर। इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना बच्चे, सर्विस होल्डर और सर्विस प्रोवाइडर में। सर्विस होल्डर क्या होता है, किसी दूसरे के अंडर काम करता है, अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करता है, और सर्विस प्रोवाइडर क्या होता है बच्चे, इंडिपेंडेंट काम करता है, उसे हम क्या बोलते हैं, सर्विस प्रोवाइडर बोलते हैं। अब स्टार्ट करते हैं, ठीक है, statistics की कहानी स्टार्ट करते हैं। statistics यहाँ से मेन स्टार्ट होती है। अभी तक तो ये क्या था, economics वाला ही पार्ट एक तरह से कह सकते हो कि ये economics की कहानी चल रही थी। अब स्टार्ट करते हैं, ये सेकंड चैप्टर है हमारा, nature and significance of statistics, ठीक है। इस चैप्टर में जो हमारा statistics है, इसको हम क्या करते हैं बच्चे, दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला पार्ट होता है सिंगुलर सेंस और दूसरा होता है प्लूरल सेंस, ठीक है। मैंने भी जब फर्स्ट टाइम पढ़ा था कि statistics इन सिंगुलर सेंस या statistics इन प्लूरल सेंस क्या होता है, तो फर्स्ट टाइम जब मैंने भी पढ़ा था तो मेरे दिमाग में वही आया था, जब एक की स्टडी हो रही होगी statistics इन सिंगुलर सेंस होगा, जब एक से ज्यादा की स्टडी हो रही होगी तो ये क्या होगा, प्लूरल सेंस होगा। बट ये चीज बिल्कुल ही गलत है, ठीक है, दोनों के अलग अलग मतलब है। आओ देखते हैं एक एक करके चीजों को क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं। सबसे पहले statistics इन सिंगुलर सेंस की बात करी जाए तो statistics in singular sense simply क्या होता है, आप कभी भी कोई भी पूछेगा कि सिंगुलर सेंस में statistics क्या होती है, तो आपको सिंपली बोलना है कोपाई। अब कोपाई का मतलब क्या होता है, एक बारी मैं समझा देता हूं। कोपाई में ना देखो टोटल पांच टर्म्स चलती हैं, इन्हें स्टेजेस ऑफ statistics बोल लो या मेथड्स ऑफ statistics बोल लो या statistics इन सिंगुलर सेंस बोल लो, तीनों का मतलब क्या होता है, सेम होता है। इसमें सबसे पहली चीज सी होती है। सी का मतलब क्या होता है, वो नहीं जो आप लोग सोच रहे हो, नहीं ना, बिल्कुल गलत बात नहीं। सी का मतलब होता है कलेक्शन ऑफ डेटा। सी का मतलब क्या होता है, कलेक्शन ऑफ डेटा। जब भी हम statistics की स्टडी करते हैं ना, तो पहले डेटा को क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं। कलेक्ट करके सेकंड नंबर पे ओ आता है। ओ मतलब ऑर्गेनाइजिंग ऑफ डेटा, उस डेटा को ऑर्गेनाइज करा जाता है, ठीक है। सेम टाइप की चीजों को अलग करा जाता है, सेम टाइप की चीजों को अलग करा जाता है, जिसे हम समराइज भी बोलते हैं, ठीक है। देन ऑर्गेनाइजिंग ऑफ डेटा के बाद क्या करा जाता है, इन्हें प्रेजेंट करा जाता है। प्रेजेंट कैसे करा जाता है बच्चे, टेबल की फॉर्म में कर सकते हो, ग्राफ के थ्रू कर सकते हो, पाई डायग्राम के थ्रू कर सकते हो, bar graphs, histogram, frequency polygon, ठीक है। इन सारे ग्राफ्स के थ्रू क्या होती है, प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा होती है। और सबसे लास्ट मतलब सेकंड लास्ट क्या होता है, एनालिसिस ऑफ डेटा।
अब जितना भी डेटा आया है उसको प्रेजेंट करके तो सिर्फ नहीं देखोगे ना, उसको एनालाइज करोगे भाई इससे रिजल्ट क्या आया है, ठीक है। तो उसको क्या करोगे, एनालाइज करोगे, उसका मीन, मीडियन, मोड, ये सारी चीजें निकालोगे। एंड सबसे लास्ट में क्या होता है, इंटरप्रिटेशन ऑफ डेटा। डेटा से ना रिजल्ट लेते हैं, कंक्लूजन लेते हैं, उस चीज को क्या बोलते हैं, इंटरप्रिटेशन ऑफ डेटा। और इन सबको जब कंबाइन कर दिया जाता है तो इस चीज को क्या बोला जाता है, statistics इन सिंगुलर सेंस। आई कहानी समझ में? तो यही इसकी डेफिनेशन में बन जाता है कि statistics मींस स्टैटिकल मेथड। अभी तक मेथड ही देख रहे हैं, एंड टेक्निक्स रिलेटेड टू क्या, किससे रिलेटेड बच्चे, collection of data, organising of data, classification of data, presentation of data, analysis of data और इंटरप्रिटेशन ऑफ डेटा। इन्हीं पूरे प्रोसेस को क्या करा जाता है बच्चे, statistics इन सिंगुलर सेंस बोल दिया जाता है। क्लियर है? अगर कहीं पूछ देता है कि भाई statistics इन सिंगुलर सेंस को किसी और नाम से जाना जाता है, तो किस नाम से जाना जाता है, स्टैटिकल मेथड या स्टैटिकल टेक्निक्स के नाम से भी जाना जाता है। और मजे की बात क्या है कि यही चीज अपने को क्या करनी है, पूरी economics में पढ़नी है, ठीक है। मतलब यही सारे टॉपिक, सबसे पहले collection of data, organising of data, presentation, analysis और इंटरप्रिटेशन ऑफ डेटा, ये पूरा पार्ट अपने को क्या करना है, पढ़ना है। तो स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं प्लूरल सेंस की। प्लूरल सेंस पे जाने से पहले ना मैं कुछ चीजें मेंशन कर देना चाहता हूं, कुछ चीजें समझा देना चाहता हूं कि अगर किसी भी स्टेटमेंट में, किसी भी डेटा में, ठीक है, ये सात चीजें आपको देखने को मिल जाती हैं। कौन कौन सी सात चीजें बच्चे, एग्रीगेट समझाते ही हैं, ठीक है, रुक जाओ थोड़ा सा। ये सात चीजें अगर देखने को मिल जाती हैं तो उसे statistics इन प्लूरल सेंस आप बोल सकते हो। सबसे पहली चीज क्या होती है बच्चे, aggregate of fact. Aggregate of fact का मतलब क्या होता है, कभी भी कोई भी सिंगल चीज ना statistics नहीं होती। अब सिंगल चीज का आपके दिमाग में क्या आएगा, जैसे मैं बोल दूं कि मेरी एज 26 ईयर्स है, भाई इस चीज को statistics कंसीडर नहीं करा जाएगा क्योंकि यहाँ पे एक की बात हो रही है। जब ज्यादा लोगों की बात हो उसे क्या बोलते हैं, एग्रीगेट ऑफ फैक्ट बोलते हैं या statistics बोलते हैं। जैसे मैं बोल दूं कि इंडिया की पॉपुलेशन कितनी है बच्चे, 1.5 बिलियन है, ठीक है, 150 करोड़ में इंडिया की पॉपुलेशन है, तो उस चीज को हम क्या बोलेंगे, एग्रीगेट ऑफ फैक्ट बोलेंगे, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोगों की क्या हो रही है, बात हो रही है। दूसरे नंबर पे क्या आता है, न्यूमेरिकली एक्सप्रेस। कोई भी डेटा जो न्यूमेरिकली एक्सप्रेस करा जा सके, न्यूमेरिकली एक्सप्रेस का मतलब क्या है बच्चे, नंबर्स में एक्सप्रेस करा जा सके। अब जैसे मैं बोल दूं कि आपकी एज तो बहुत ज्यादा होगी, कहां पे नंबर आया क्या, कोई कोई नंबर नहीं आया, तो भाई इस चीज को statistics कंसीडर नहीं करेंगे। अगर मैं बोलूं कि इंडिया की जो पॉवर्टी है, इंडिया में पॉवर्टी का नंबर जो है वो क्या है, 20 से 30% के आसपास है, यहाँ पे नंबर से इंक्लूड हो गए, तो इस चीज को हम क्या बोल सकते हैं, statistics बोल सकते हैं। सबसे पहली चीज एग्रीगेट ऑफ फैक्ट होना चाहिए और दूसरा क्या है, न्यूमेरिकली एक्सप्रेस होना चाहिए। देन थर्ड की बात करी जाए, affected by multiplicity of causes. जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई एक प्रोडक्ट है, ठीक है, उसका ठीक है, मान लेते हैं जैसे लॉ ऑफ डिमांड की बात कर लेते हैं, ठीक है, लॉ ऑफ डिमांड की बात कर लेते हैं या एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं जीन्स का एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है। अचानक से जीन्स की जो डिमांड है वो क्या हो गई है बच्चे, बढ़ गई है। अब इसके पीछे बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं ना जीन्स की डिमांड बढ़ने के। क्या रीजंस हो सकते हैं भाई? सबसे पहला क्या है, उसके प्राइस में चेंज आ जाए। दूसरा क्या है भाई, फैशन में चेंज आ जाए। तीसरा क्या है, ठीक है, सप्लायर्स क्या कर रहे हो, सप्लाई उसकी कम हो गई हो। तो ऐसे करके डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग इसके रीजंस हो सकते हैं ना। तो इसी चीज को क्या बोला जाता है, affected by multiplicity of causes. अगर एक सिंगल चीज से कोई भी चीज इफेक्ट होती है, कोई भी डेटा इफेक्ट होता है, तो उसे statistics कंसीडर नहीं करा जाएगा। वो क्या होना चाहिए, मल्टीपल फैक्टर से क्या होना चाहिए बच्चे, इफेक्ट होना चाहिए, उसे हम क्या बोलेंगे, statistics इन प्लूरल सेंस बोलेंगे। देन आगे बात करी जाए रीजनेबल एक्यूरेसी। भाई कुछ सच्चाई तो होनी चाहिए। अभी मैं बोल दूं फालतू फालतू की चीजें उल्टी सीधी, ठीक है, कि मैं इंडिया का प्राइम मिनिस्टर बन जाऊंगा, इस चीज को statistics थोड़ी मान लोगे आप? नहीं भाई, statistics थोड़ी है, इसमें कुछ सच्चाई है क्या? ठीक है, अगर मान लो मैंने चुनाव लड़ा होता, मेरे पास कुछ एमपी होते अच्छे खासे मोदी जी के बराबर, ठीक है, तो मैं कह सकता था हाँ इंडिया का मैं प्राइम मिनिस्टर बन जाऊंगा। अभी राहुल गांधी अभी खड़ा होकर बोलते कि मैं तो इंडिया का प्राइम मिनिस्टर बन गया, इस बात को थोड़ी सच मान लोगे। ये चीज क्या हो जाएगी, इसमें एक्यूरेसी का क्या रहेगा बच्चे, लैक रहेगा। तो यहाँ पे कहता है रीजनेबल स्टैंडर्ड ऑफ एक्यूरेसी, भाई कुछ सच्चाई होनी चाहिए उस बात पे, झूठी बात को statistics नहीं मानेंगे हम, ठीक है। देन बात करते हैं collected in systematic manner. For example, आप डेटा कलेक्ट करने उतरे या कुछ भी करने उतरे, ठीक है, आपने क्या करा, पहले किसी और तरीके से चूज करा था तरीका, फिर क्या करा, तरीका, तरीका अपना क्या कर दिया, चेंज कर दिया, तो उस चीज को statistics नहीं मानेंगे, ठीक है। statistics क्या होगा, शुरू से लेके आज लास्ट तक जो प्रोसेस है वो क्या रहना चाहिए बच्चे, सेम रहना चाहिए, उस प्रोसेस में कोई भी चेंज नहीं आना चाहिए। देन बात करी जाए प्री डिटरमाइंड पर्पस, ठीक है, जो पर्पस है वो क्या होना चाहिए, डेटा जब उतर रहे हो ना कलेक्ट करने, उससे पहले ही पर्पस को क्या कर दो बच्चे, डिसाइड कर दो। फॉर एग्जाम्पल आप उतरे, आपने कहा कि हम जा रहे हैं, क्या कहते हैं, लोगों की हाइट का डेटा कलेक्ट करने। जब हाइट का डेटा कलेक्ट करके आए, घर पे देखा, तो आपको जो रिसर्च करनी थी वो क्या करनी थी, उनके मार्क्स की करनी थी। बंटाधार हो गया भाई, पूरी प्रॉब्लम आ गई यहाँ पे। अब दोबारा से जाओ ये चीजें कलेक्ट करो। तो इसीलिए कहता है कि जब भी डेटा कलेक्ट करने जाओ या कुछ भी करने जाओ statistics में, पहले पर्पस बैठ के डिसाइड कर लो, प्लानिंग कर लो, देन उसके बाद क्या करो, चीजों को इंप्लीमेंट करो। देन सबसे लास्ट में क्या आता है, placed in relation to each other, या कह सकते हो होमोजीनियस होती हैं चीजें। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर मैं स्टूडेंट्स पे सर्वे कर रहा हूं तो इनके बीच में एक रिलेशन आ गया कि सारे के सारे क्या हैं, स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। या फिर एग्जाम्पल के लिए जैसे मैं जॉब वाले लोगों से बात करूं तो वो चीज क्या हो जाएगी, उनके बीच में एक रिलेशन आ जाएगा। लेकिन मैं ऐसा अगर ले लूं कि कुछ स्टूडेंट्स ले लिए, कुछ जॉब वाले ले लिए, ठीक है, कुछ फीमेल ले ली, ठीक है, कुछ मेल ले लिए, कुछ बुढ़े लोग ले लिए, कुछ बच्चे ले लिए, इनके बीच में कोई रिलेशन तो एस्टेब्लिश नहीं हो रहा ना, तो इस चीज को statistics कंसीडर नहीं करा जाता। मतलब हम कह सकते हैं कि अगर ये सात फैक्टर कहीं पे देखने को मिल जाए तो उस चीज को हम क्या बोलेंगे, statistics बोलेंगे। इन सात फैक्टर्स में क्या आता है भाई, सबसे पहला क्या आता है, एग्रीगेट ऑफ फैक्ट होना चाहिए। इंडिविजुअल चीज कभी भी statistics नहीं होती, हमेशा क्या होगा, एग्रीगेट ऑफ फैक्ट रहेगा, एक से ज्यादा चीजों पे डिस्कशन होगा, उसी को हम statistics कंसीडर करेंगे। न्यूमेरिकली एक्सप्रेस होना चाहिए, नंबर्स में एक्सप्रेस होना चाहिए। थर्ड क्या है, मल्टीपल कॉजेज से क्या होना चाहिए, वो इफेक्ट होना चाहिए। फोर्थ क्या है, रीजनेबल एक्यूरेसी, एक्यूरेसी थोड़ी सी क्या रहनी चाहिए, ज्यादा सच्चाई ज्यादा रहनी चाहिए, ठीक है।
ऐसा नहीं है कि पूरी की पूरी बात झूठ होनी चाहिए भाई, हंड्रेड परसेंट तो कोई भी statistics डेटा सच, सच नहीं हो सकता, ठीक है, थोड़ी मोड़ी तो गलतियां होती है, लेकिन इतनी भी नहीं कि सारी ही गलत हो जाए, ठीक है, थोड़ा सा सही होना चाहिए, सिस्टमैटिक मैनर में कलेक्ट होना चाहिए, पर्पस पहले ही डिसाइड हो जाना चाहिए, और सबसे लास्ट में क्या है, placed in relation to each other, एक दूसरे से किसी रिलेशन में क्या होना चाहिए बच्चे, लिंक होना चाहिए। और इन सबको जब हम कंबाइन कर देते हैं तो इससे हम क्या बोल देते हैं, statistics इन प्लूरल सेंस। अब बात करी जाए statistics इन प्लूरल सेंस की, तो अगर मैं इसको एक लाइन में समराइज करना चाहूं तो मैं क्या बोल सकता हूं बच्चे कि every statistics in plural sense is a numerical but all numericals are not statistics. ठीक है, इसका मतलब क्या है कि जब भी हम कोई भी प्लूरल सेंस की एग्जांपल लेंगे, ऑब्वियसली नंबर्स में एक्सप्रेस होगा, तो उसे हम कह सकते हैं statistics in plural sense is a numerical. But कोई भी नंबर उठा के मैं बोल दूंगी, जैसे मेरी एज 26 ईयर्स है, ये statistics तो नहीं हो जाएगी ना, ये न्यूमेरिकली एक्सप्रेस है, नंबर है, बट इसमें क्या है, एग्रीगेट ऑफ फैक्ट मिसिंग है, तो इस चीज को हम क्या बोल देंगे बच्चे, statistics नहीं बोलेंगे। क्लियर है? तो एक सिंपल सी स्टेटमेंट अपने दिमाग में रख लेनी है कि every statistics in plural sense is numerical but all numericals are not statistics in plural sense. ठीक है, यहां तक हमने दोनों वेज क्या कर लिए अपने डिस्कस कर लिए कि statistics के दो वेज होते हैं, कौन कौन से बच्चे, दो तरीके से इसकी डेफिनेशन को देखा जाता है, एक तो प्लूरल सेंस में, एक सिंगुलर सेंस में। प्लूरल सेंस में क्या होता है बच्चे, अभी हमने देखा सात फैक्टर्स थे, ठीक है, उन सात सातों अगर कंबाइन हो गए तो statistics इन प्लूरल सेंस, और सिंगुलर सेंस की बात करी जाए तो copy of data, collection of data, organising of data, presentation, analysis और इंटरप्रिटेशन। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अगला टॉपिक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, इसका मतलब क्या है, फंक्शंस ऑफ statistics. Statistics के क्या फंक्शंस है भाई, आप लोगों के दिमाग में आता होगा ना क्यों पढ़ाते हैं यार ये फालतू की चीज, दिमाग खराब करते रहते हैं ये वो, statistics की क्या कहानी है, ठीक है, वही सेम कहानी को क्या करना है यहाँ पे समझना है कि भाई statistics Economics में क्यों जरूरी है। सारे कहते हैं ना माइक्रो माइक्रो पढ़ा दो यार काम चल जाएगा उससे, नहीं भाई इसकी भी जरूरत है, ठीक है, रियल लाइफ में भी बहुत इंपॉर्टेंस होती है statistics की। क्या इंपॉर्टेंस होती है आओ देखते हैं। सबसे पहला क्या है, जो भी अजीब सा डेटा होता है, ठीक है, फैक्ट्स होते हैं, उनको क्या कर देता है, एकदम सिंप्लीफाई कर देता है। अब इंडिया में अगर आप उतरो, अनएम्प्लॉयमेंट का लेवल इतना ऊपर है, ठीक है, लेकिन अगर एक सिंपल सी स्टेटमेंट बोल दी जाए कि इंडिया में 20 से 30% लोग क्या हैं, अनएम्प्लॉयड हैं, देख रहे हो कितनी बड़ी प्रॉब्लम है, उसको हमने सिंप्लीफाई कर दिया, एकदम छोटे से एक स्टेटमेंट में बोल दिया कि 20 से 30%, ठीक है, लोग क्या है, अनएम्प्लॉयड हैं। इस चीज को क्या बोलते हैं बच्चे, to simplify complex fact. Complex fact को यहां से क्या करा जाता है, सिंप्लीफाई कर दिया जाता है। देन बात करी जाए to present facts in a definite form, ठीक है, डेफिनेट फॉर्म में, ठीक है, एग्जैक्टली नंबर्स में एक्सप्रेस कर देते हैं, ठीक है। जैसे ये था ना, ये एक प्रॉब्लम थी कि भाई इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट का लेवल कितना है, उस प्रॉब्लम को हमने क्या करा, एक नंबर्स में एक्सप्रेस कर दिया, ठीक है। इससे पहले अगर मैं बोल देता कि इंडिया में बहुत अनएम्प्लॉयमेंट है, आपके दिमाग में कोई फिगर ही नहीं आता, कुछ आइडिया नहीं लग पाता, कहता है हाँ ठीक है होगा होगा कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर मैं बोल दूं कि इंडिया में 100 लोग हैं, 100 में से 20 से 30 लोग, 30 लोग मान लेते हैं, 30 लोग क्या है, अनएम्प्लॉयड है, फिर आपके दिमाग में आएगा ओह ये तो बहुत बड़ा फिगर है यार, ठीक है, ये सोच के अजीब सा लग रहा है ना कि 100 लोगों में से 30 लोग क्या है, अनएम्प्लॉयड हैं। तो जो भी नंबर्स, ठीक है, जो भी प्रॉब्लम है उनको क्या कर देता है, नंबर्स में एक्सप्रेस कर देता है। प्लस सबसे फेवरेट काम भाई हमारे मम्मी पापा का फेवरेट काम है, शर्मा जी के लड़के के इतने मार्क्स आए हैं, इसके मार्क्स उतने आए हैं, ठीक है। कंपैरिजन करना बहुत पॉसिबल कर देता है हमारे पेरेंट्स के लिए, तो एक टूल हो जाता है ना, जैसे परसेंटेज, ये भी तो एक क्या है, statistics का ही टूल है ना। उससे क्या करते हैं वो आजू बाजू के लोगों से क्या करते हैं, हमारी कंपैरिजन स्टार्ट करते हैं। तो कंपैरिजन के लिए भी statistics क्या होता है बच्चे, काफी ज्यादा यूज होता है। उसके बाद आगे बात करी जाए, ठीक है, प्लानिंग एंड पॉलिसीज बनाने के लिए, ठीक है। अब क्या होता है, जैसे मोदी जी हैं, मोदी जी आते हैं, ठीक है, उठ के और रात के आठ बजे आके ऐसी थोड़ी बोल देते हैं मित्रों आज से पाँच सौ और हजार के नोट बैन है, ऐसे थोड़ी बोल देंगे, ऐसे मन उठा के थोड़ी बोल देंगे। या कोई भी पॉलिसी बनानी हो, जीएसटी लाएंगे, पुराना टैक्सेशन सिस्टम हटा देंगे, ठीक है, ये ऐसी थोड़ी पॉलिसी बना देते हैं। पहले क्या करते होंगे ये लोग, खूब सारी रिसर्च करते होंगे, फिर समझ में आता होगा अच्छा यहाँ पे प्रॉब्लम है, ठीक है, उसको एनालाइज करते होंगे, पहले डेटा कलेक्ट करते होंगे, उसको ऑर्गेनाइज करते होंगे, फिर उसको प्रेजेंट करते होंगे, एनालाइज करते होंगे, पूरा प्रोसेस करने के बाद लास्ट में कंक्लूजन लेते होंगे कि अच्छा ये पॉलिसी अप्लाई कर दी जाए तो क्या हो जाएगा, इससे हमारा भला हो जाएगा। तो उसी चीज को क्या कह रहा है कि यहाँ पे प्लानिंग और पॉलिसीज करने के लिए भी क्या करा जाता है, statistics यूजफुल होता है। उसके बाद बात करी जाए फोरकास्टिंग की। फोरकास्टिंग का मतलब क्या होता है, फ्यूचर बताना, ठीक है। अब आप लोग सोचोगे ये जो ज्योतिषी हैं वो भी statistics यूज करते हैं क्या? बिल्कुल, वो भी statistics यूज करते हैं, ठीक है। इसका मैं एक दूसरे एग्जाम्पल से समझाना चाहूंगा कैसे। जैसे एग्जाम्पल के लिए आपने देखा होगा ना, जब दिवाली का टाइम आता है तो दिवाली के टाइम पे एक मिठाई बड़ी पॉपुलर हो जाती है जिसका नाम है सोन पापड़ी, ठीक है। देखते हो सारे एक दूसरे को बांटते रहते हैं। उससे पहले साल में, पूरे साल में वो कभी नहीं दिखेगी आपको सोन पापड़ी, कभी कभार दिख जाए तो दिख जाए, बहुत रेयर चांसेस हैं उसके भी। लेकिन अचानक से दिवाली के टाइम पे भाई साहब मिठाइयों की अंबार लग जाती है, और वो भी किस मिठाई की, सोन पापड़ी की, ठीक है। सोन पापड़ी की डिमांड क्या हो जाती है, काफी ज्यादा हो जाती है। क्यों? क्योंकि कंपनीज को पता है ना कि भाई दिवाली के टाइम पे ही अपना मार्केट आता है, दिवाली के टाइम पे ही हम क्या करेंगे, बूस्ट कर जाएंगे। जैसे देखा होगा ना रक्षाबंधन के टाइम पे कैडबरी अपने खूब सारे एड्स चलाने लगता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, अपनी कैडबरीज बेचना स्टार्ट कर देता है। क्यों? क्योंकि उसकी क्या होती है, उस टाइम पे डिमांड आती है। अब ये पैटर्न इन्हें ऐसे तो नहीं पता लगा होगा ना, इन्होंने क्या करा होगा, लास्ट कई ईयर्स के डेटा ऑब्जर्व करे होंगे, वो डेटा ऑब्जर्व करके तब उन्हें समझ में आया होगा कि अच्छा ये कहानी है, इस टाइम पे इसकी डिमांड बढ़ जाती है, तो वो पहले से ही उसकी प्लानिंग करने लगते हैं कि इसकी प्रोडक्शन क्या करेंगे, बढ़ाएंगे। देन आगे बात करते हैं, ठीक है, सबसे लास्ट पॉइंट, पॉइंट क्या आ जाता है, फॉर्मुलेटिंग एंड टेस्टिंग हाइपोथेसिस। जैसे आपने क्या करा होगा, माइक्रो में बहुत सारे लॉज पढ़े होंगे ना, like law of demand, law of variable proportion, ठीक है, law of diminishing marginal utility, वो सारे लॉ ऐसे ही थोड़ी बना दिए होंगे अल्फ्रेड मार्शल या जिसने भी वो लॉ बनाए हैं वो ऐसे ही थोड़ी बना दिए होंगे। रात को उसको सपना आया होगा, अच्छा सुबह उठ के लॉ बना देता हूँ। नहीं यार, पहले उस पर क्या करा गया होगा, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स करे होंगे गए होंगे। उन एक्सपेरिमेंट्स को क्या करा गया होगा, जब एक्सपेरिमेंट्स खूब सारे हो जाएंगे देन उस एक्सपेरिमेंट्स को क्या करा गया होगा, एनालाइज करा गया होगा, ठीक है, वही सेम कहानी स्कोपाई ऑफ डेटा करा गया होगा, ठीक है, और लास्ट में जो कंक्लूजन निकल के आया होगा उसको हमने क्या कर दिया होगा, लॉ बना दिया होगा। बस इसी चीज को क्या बोलते हैं बच्चे, फंक्शंस ऑफ statistics बोलते हैं, जो कि हमारे कुछ कई सारे फंक्शंस है। इतना हमारे लिए क्या होता है, यूजफुल होता है statistics. आपको लग रहा होगा ना कि कोई यूजफुल नहीं होता, नहीं, देखो भाई सरकार से लेके आपके जो लॉज बन रहे हैं, ठीक है, कंपनीज अपना बिजनेस चला रही हैं, वो सारे सारे काम क्या होते हैं, उन सब में statistics यूज होता है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करी जाए इंपॉर्टेंस ऑफ statistics की, लगभग अगर आपको फंक्शन, फंक्शंस क्लियर हो गए हैं तो वही सेम फंक्शंस क्या हो जाते हैं, इंपॉर्टेंस में भी आ जाते हैं। अब इंपॉर्टेंस किसके लिए किसके लिए होती है भाई? सबसे पहला बिजनेस के लिए इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, गवर्नमेंट के लिए देखा जाए तो उनके लिए भी इंपॉर्टेंट होता है, और सबसे लास्ट में देखा जाए तो Economics के लिए भी इंपॉर्टेंट होता है। कैसे होता है, एक एक करके सबके बारे में डिस्कस करते जाते हैं। सबसे पहले बिजनेस की बात करी जाए तो बिजनेस के लिए कैसे इंपॉर्टेंट होता है भाई? अगर आपको अपना बिजनेस स्टार्ट करना है तो ऐसी थोड़ी जाके तुरंत पैसा लगा के इन्वेस्ट कर दोगे। पहले क्या बोलते हैं मम्मी पापा कि जाओ भाई पहले रिसर्च विसर्च करो, रिसर्च विसर्च करके समझ में आए जो कहानी, फिर क्या करो बिजनेस को अप्लाई करो। तो सबसे पहली चीज वही है कि जो रिसर्च करने का काम करता है, ठीक है, बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले जो रिसर्च का काम होता है वो भी किसके थ्रू होता है, statistics के थ्रू। उतरते हैं ना मार्केट में, पता करते हैं कि भाई रॉ मटेरियल कहाँ पे सस्ता मिलेगा, हम किसको सामान बेच सकते हैं, ठीक है, कैसे कौन सी टेक्निक यूज करनी चाहिए, कितनी कॉस्टिंग है, कहाँ पे सामान सस्ता मिलेगा, ये सारा काम क्या होता है, statistics का ही होता है। तो वही कह रहा है कि अगर आपको एस्टेब्लिश करना है कोई नई एक अपनी बिजनेस यूनिट, तो उसके लिए क्या होगा, statistics जरूरी होगा। फिर उसके बाद बात करी जाए एस्टिमेटिंग डिमांड फॉर प्रोडक्ट, वो फोरकास्टिंग समझाया था ना कैसे डिसाइड करते हैं, ठीक है, वही सेम चीज यहाँ पे आ जाती है कि भाई कब सोन पापड़ी की डिमांड बढ़ेगी, कब कैडबरी की डिमांड बढ़ेगी, ठीक है, वो सारा काम भी क्या होता है लास्ट पास्ट ईयर के सर्वे से ही, statistics से ही पता लग जाता है बिजनेस को। और सबसे लास्ट में बात करी जाए प्रोडक्शन प्लानिंग की, ठीक है, इसको मैं थोड़ा एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाना चाहूंगा। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं एक कंपनी थी, उसके तीन प्रोडक्ट थे, ए बी सी। वो statistics का कोई यूज नहीं करती थी, ठीक है, कोई डेटा और डेटा का अपना को कोई रिकॉर्ड नहीं रखती थी, सामान बनाया, बिका बिका, नहीं बिका नहीं बिका, ये वाला हिसाब होता था, ठीक है। उसने अपनी साल की ऑब्जर्वेशन करी, तो मतलब हमने करी, ठीक है, कंपनी ने नहीं करी, कंपनी ने कुछ नहीं करा, कंपनी कुछ रिकॉर्ड अपना मेंटेन ही नहीं करती थी। हमने क्या करा, उसकी ऑब्जर्वेशन करी तो हमें पता लगा कि भाई इसका ए जो प्रोडक्ट है इसकी तेरह यूनिट्स बिकती हैं, बी जो प्रोडक्ट है इसकी 105 यूनिट्स बिकती हैं, और सी जो प्रोडक्ट है इसकी दो सौ दस, दो सौ पाँच यूनिट बिकती हैं, ठीक है। मान लेते हैं कितनी यूनिट बिक रही है, 205 यूनिट बिक रही है, ठीक है। अब कंपनी ने क्या करा, कंपनी ने कोई अपना रिकॉर्ड तो मेंटेन करा नहीं था, कंपनी ने प्रोडक्शन करनी स्टार्ट करी चीजों की, ठीक है, और उसने क्या करा, सबसे ज्यादा प्रोडक्शन किसकी करी, ए की करी, फिर सबसे उससे कम थोड़ी सी प्रोडक्शन किसकी करी, बी की करी, और सी की प्रोडक्शन बिल्कुल ही नहीं करी, ठीक है, बिल्कुल ही नहीं करी। देख रहे हो, जिसकी सबसे ज्यादा डिमांड है उसी की प्रोडक्शन नहीं कर रहे हैं, बिजनेस क्या हो जाएगा, ठप हो जाएगा, खेल खत्म बिजनेस का, ठीक है, क्योंकि एक ही तो कोई डिमांड ही नहीं कर रहा, कायदे से तो इन्हें एक ही प्रोडक्शन नहीं करनी चाहिए, सबसे ज्यादा प्रोडक्शन किसकी करनी चाहिए, सी की करनी चाहिए, और फिर उसके बाद बी की करनी चाहिए, एक ही करनी है तो थोड़ी मोड़ी पांच दस यूनिट की कर दो, ठीक है। बट यहाँ पे क्या करा इन्होंने, कोई भी प्रोडक्शन प्लानिंग नहीं करी। अगर statistics से चीजों को ऑब्जर्व करते जाते, नोट करते जाते, तो क्या होता, प्रोडक्शन प्लानिंग भी ये इजीली कर सकते थे। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे इंपॉर्टेंट हो जाता है भाई, अभी समझाया था पॉलिसीज बनाने के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट वही आ जाता है कि पॉलिसी मेकिंग के लिए, ठीक है, पहला पॉइंट वही मेंशन कर रखा है कि statistics का यूज करके गवर्नमेंट क्या करती है, डिसाइड करती है कि क्या पॉलिसीज बननी चाहिए। दूसरा, गवर्नमेंट की कितनी एसेट्स हैं, कितनी लाइबिलिटीज हैं, ठीक है, क्या अनएम्प्लॉयमेंट चल रहा है, जितनी भी इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हैं उनके बारे में भी गवर्नमेंट को किससे पता लगता है बच्चे, statistics से पता लगता है। और सबसे लास्ट में क्या होता है, अलग अलग ना इंडेक्स नंबर चलते हैं। इंडेक्स नंबर का मतलब क्या होता है, ये एक हमारा चैप्टर है, सेपरेट चैप्टर, बट थोड़ा सा बेसिक बता देता हूं। इंडेक्स नंबर का मतलब क्या होता है, चेंजेस को मेजर करने के लिए क्या करा जाता है, इंडेक्स नंबर का यूज करा जाता है। अब चेंजेस क्या हो सकते हैं, जैसे आपने ए क्यू आई का काफी नाम सुना होगा, A Q I air quality index, कि भाई दिल्ली में एयर क्वालिटी क्या हो रखी है, खराब हो रखी है, ठीक है, उसका नंबर बता रहे थे ना 400, ठीक है, 470, ठीक है, ऐसे करके इसके जो नंबर्स थे वो क्या थे, एयर क्वालिटी इंडेक्स बोले जाते थे। तो ऐसे ही अलग अलग इंडेक्स नंबर होते हैं, जैसे एक सीपीआई होता है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, कि भाई कंज्यूमिंग कंज्यूमिंग गुड्स के प्राइस कैसे कैसे बढ़ रहे हैं, कैसे नहीं बढ़ रहे। इन्फ्लेशन सुना होगा आप लोगों ने, ठीक है, इन सबसे क्या पता लगता है अपने को कि महंगाई दर कितनी बढ़ रही है। उसका भी यूज क्या करती है गवर्नमेंट करती है, और गवर्नमेंट को पता लगता है कि अच्छा कैसे क्या हो रहा है, कैसे महंगाई बढ़ रही है, इन सब का भी यूज क्या करती है गवर्नमेंट करती है। तो इन चीजों को क्या बोला जाता है, इन इकोनॉमिक, ठीक है, इकोनॉमिक प्लानिंग या गवर्नमेंट की प्लानिंग में इसका क्या होता है, काफी ज्यादा रोल होता है, पॉलिसी मेकिंग में होता है, ठीक है। देन आगे बढ़ते हैं, सबसे लास्ट सबसे लास्ट क्या आ जाता है, इन economics, ठीक है, जो आप economics पढ़ते हो ना सेकंड चैप्टर, मतलब economics की जो सेकंड बुक है आपकी माइक्रो economics या मैक्रो की भी बात कर सकते हो, उसमें कैसे statistics का यूज आता है। तो देखो ध्यान से, सबसे पहला क्या है, जितने भी लॉज बनते हैं economics के, लाइक लॉ ऑफ डिमांड, ठीक है, लॉ ऑफ सप्लाई, ठीक है, law of diminishing marginal utility, वो सारे लॉज कैसे होते हैं, अभी समझाया था ना कि रिसर्च विसर्च करके एक्सपेरिमेंट करके फिर क्या करा जाता है, उनसे कंक्लूजन लिया जाता है। प्लस उसके बाद क्या होता है, मैथमेटिकल रिलेशंस। मैथमेटिकल रिलेशंस क्या होते हैं भाई, आओ मैं थोड़ा सा समझा देता हूं क्या होता है। जैसे हमने एक पढ़ा होगा ना, ठीक है, आप लोगों ने, कि क्या होता है अगर डायरेक्ट रिलेशन होता है दो चीजों के बीच में, डायरेक्ट बोल लो या पॉजिटिव रिलेशन बोल लो, तो इसका ग्राफ ऑलवेज किधर की साइड जाता है बच्चे, ऊपर की साइड जाता है। और एक रिलेशन आपने पढ़ा होगा इनवर्स रिलेशन, इनवर्स रिलेशन, जब भी इनवर्स रिलेशन होता है इसका ग्राफ किधर की साइड आता है, नीचे की साइड आता है, ठीक है। ये दो टाइप के रिलेशन है। ये क्या करा मैंने, बहुत सारी रिसर्च करी होगी ना लोगों ने, तब उन्हें समझ में आया होगा कि अच्छा जब भी दो चीजों के बीच में डायरेक्ट रिलेशन होता है, मतलब क्या है, एक की वैल्यू बढ़ती है तो दूसरे की भी वैल्यू बढ़ती है, उसे हम क्या बोलते हैं, डायरेक्ट रिलेशन बोलते हैं। और इसका ग्राफ किधर की साइड जाएगा, ऊपर की साइड जाएगा। एक की वैल्यू बढ़ती है दूसरे की वैल्यू घटती है, इसे क्या बोलते हैं, इनवर्स रिलेशन बोलते हैं। इसका ग्राफ किधर की साइड आएगा, नीचे की साइड आएगा। तो ये सारी चीजें हमें किससे पता लगी हैं भाई, statistics से ही तो पता लगी है, उनके बीच में क्या मैथमेटिकल रिलेशन हो रहा है, ठीक है, इस चीज का पता हमें इसी से चलता है। उसके बाद सबसे लास्ट आता है study of various market structure, ठीक है, अलग अलग टाइप की मार्केट होती है, जैसे मोनोपोली हो गया, मोनोपोलिस्टिक हो गया, परफेक्ट कंपटीशन हो गया। इनके बारे में हम क्या करेंगे, एक चैप्टर हमारा आएगा फॉर्म्स ऑफ मार्केट करके माइक्रो economics में, उनमें हम क्या करेंगे, इन चैप्टर्स को डिस्कस करेंगे। अभी बस बेसिक जान लो कि हमें पता लगता है कि भाई कितना प्राइस चल रहा है, कितनी कॉस्ट चल रही है, कितना क्या चल रहा है, ठीक है, कौन सी मार्केट हमारे लिए बेनिफिशियल होती है, कौन सी मार्केट बेनिफिशियल नहीं होती है, उन सबके स्ट्रक्चर को डिस्कस करने के लिए भी क्या करा जाता है बच्चे, economics का यूज करा जाता है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, सबसे लास्ट आता है बच्चे scope of statistics. Scope of statistics में क्या आता है बच्चे, तीन पॉइंट्स इंक्लूड होते हैं। सबसे पहला क्या है, nature of statistics, subject matter of statistics, और सबसे लास्ट में क्या आता है, लिमिटेशन ऑफ statistics. तीनों को क्या करते हैं यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं, और इसके बाद ये हमारा पूरा चैप्टर क्या हो जाएगा, फिनिश हो जाएगा। छोटा सा चैप्टर था, ठीक है, फर्स्ट एंड सेकंड चैप्टर दोनों ही क्या थे, बढ़िया चैप्टर थे। आओ देखते हैं दोनों इन सारे पॉइंट्स को कवर करते हैं। सबसे पहला नेचर ऑफ statistics की बात करी जाए तो statistics का नेचर क्या होता है, ठीक है, काफी ज्यादा बहस होती रहती है या इस पे क्वेश्चन भी आ जाता है कि statistics क्या है, आर्ट्स है या साइंस है, दोनों चीजें हैं। कैसे दोनों चीजें हैं भाई? आर्ट्स क्या होती है भाई, किसी भी चीज को करने की कला को एक तो क्या बोलते हैं बच्चे, आर्ट्स बोलते हैं। अब statistics की बात करी जाए तो statistics में क्या होता है, अगर किसी को सिखा दो कि कैसे ग्राफ बनाने हैं, कैसे मीन निकालना है, ठीक है, कैसे आ, क्या कहते हैं टेबल्स बनानी है, तो वो बंदा क्या करेगा, सीख जाएगा। बस इसी चीज को क्या बोल देते हैं, statistics एज अ आर्ट्स बोल देते हैं। और साइंस की बात करी जाए तो भाई इसमें मैथ्स इन्वॉल्व होती है, और आपको पता है ना मैथ्स क्या होता है, साइंस का पार्ट होता है, तो इसीलिए क्या हो जाती है, ये साइंस भी हो जाती है और मैथ्स भी हो जाती है। वही चीज यहाँ पे मेंशन कर रखी है, as science statistics study numerical data in a scientific और सिस्टमैटिक मैनर। सब साइंटिफिक मैनर में इस चीजों को स्टडी करती है, तो इस चीज को क्या बोल देते हैं, statistics in statistics as a science. और इस, uh, क्या करा जाता है इसमें, मेनली क्या होता है, डेटा से रिलेटेड खेलना होता है, कभी चीज़ों को प्रेजेंट करना है, प्रेजेंट नहीं करना है, कैसे डेटा कलेक्ट करना है, ये सारे प्रोसेस की वजह से इसे क्या बोल दिया जाता है, आर्ट्स बोल दिया जाता है। तो हम अगर कोई भी हमसे पूछता है कि भाई statistics का नेचर क्या होता है, साइंस होता है या आर्ट्स होता है, तो हम कहेंगे दोनों होता है उसका नेचर, ठीक है, science as well as arts, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सब्जेक्ट मैटर ऑफ statistics, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है कि statistics से कैसे सब्जेक्ट्स क्लियर करे जाएं, ठीक है, इसको मैं समझा देता हूं, आइडिया लग जाएगा आप लोगों को। सबसे पहला क्या होता है, डिस्क्रिप्टिव statistics. डिस्क्रिप्टिव statistics का मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या है, सिर्फ हम क्या करेंगे, मीन निकालेंगे, मीडियन निकालेंगे, मोड निकालेंगे, ग्राफ बनाएंगे, ठीक है, बना के छोड़ देंगे, ठीक है, सिर्फ छोड़ने वाले पोर्शन को ही, ठीक है, सिर्फ बना के उसको एक्सप्रेस कर देना है, उससे कोई कंक्लूजन नहीं लेना है, ठीक है, सिर्फ हम चीजों को क्या कर देना है, एक्सप्रेस कर देना है, जिसके दिमाग में आए वो क्या कर ले, उससे रिजल्ट ले ले। इस टाइप की statistics को क्या बोला जाता है, डिस्क्रिप्टिव। डिस्क्रिप्टिव का मतलब क्या है, लिख दिया है मैंने, आप आओ अपना पढ़ के अपना हिसाब किताब लगा दो। इस चीज को क्या बोलते हैं, डिस्क्रिप्टिव बोलते हैं। दूसरा आता है इन्फ्रेंशियल। इन्फ्रेंशियल का मतलब क्या होता है, इससे कंक्लूजन निकाल के लोगों को कंक्लूजन बताते हैं, ठीक है, पूरा प्रोसेस समझाते हैं, उस प्रोसेस को क्या बोला जाता है बच्चे, इन्फ्रेंशियल statistics बोला जाता है। सिर्फ मीन मीडियन मोड डेटा का प्रेजेंटेशन विशन ये सारी चीजें करके उसे क्या बोला जाएगा, डिस्क्रिप्टिव statistics बोला जाएगा। और बात करी जाए इन्फ्रेंशियल की, तो इन्फ्रेंशियल में क्या कहानी होती है, ठीक है, दोनों को क्या करा जाता है, दोनों का कॉम्बिनेशन हो जाता है, यहाँ पे कंक्लूजन भी लिए जाते हैं, यहाँ पे कंक्लूजन नहीं लिया जाता है। ये लास्ट टॉपिक हमारा हो जाता है, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव और इन्फ्रेंशियल, सॉरी लास्ट कह रहा हूँ, सेकंड लास्ट, ठीक है। सबसे लास्ट में क्या आता है, लिमिटेशंस आ जाती है हमारी, ठीक है, वही समझा दिया कि सिर्फ डेटा को क्या करना बच्चे, प्रेजेंट करना, कलेक्ट करना, ये वाला प्रोसेस यहाँ तक क्या कहलाता है हमारा, डिस्क्रिप्टिव कहलाता है। और इन्फ्रेंशियल में क्या जाता है, उससे कंक्लूजन भी क्या करे जाते हैं, ड्रॉ करे जाते हैं। इंटरप्रिटेशन वाला प्रोसेस हमारा क्या हो जाता है, इन्फ्रेंशियल statistics हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, लिमिटेशन ऑफ statistics की बात करी जाए, और यहाँ पे हमारा चैप्टर क्या हो जाएगा, फिनिश हो जाएगा। लास्ट टॉपिक है, आओ देखते हैं, जल्दी से खत्म करते हैं इसे, ठीक है। ये क्या कहता है लिमिटेशन ऑफ statistics कि statistics data does not study qualitative phenomena, ठीक है। कोई समझदार है, कोई गोरा है, ठीक है, कोई अच्छा है, कोई चोर है, कोई करप्ट है, ऐसे क्वालिटेटिव फिनोमेना को statistics कभी भी स्टडी नहीं करता। दूसरा क्या कहता है कि भाई ये इंडिविजुअल से डील नहीं करता। पहले हमने डेफिनेशन में देखा था ना कि ये क्या होता है, एग्रीगेट ऑफ फैक्ट होता है, इसमें एक से ज्यादा चीजों को क्या करा जाता है, इन्वॉल्व करा जाता है, तो ये कभी भी इंडिविजुअल्स पे स्टडी नहीं करता। ये दूसरा इसका ड्रॉबैक है। प्लस तीसरे ड्रॉबैक की बात करी जाए तो statistics can be misused. Misused का मतलब क्या है, अब जैसे आपने देखा होगा ना कोविड के टाइम पे क्या होता था, अलग अलग वो चलते थे, डेटा आते थे कि इतने लोग क्या हो गए, पॉजिटिव हो गए, ठीक है। अगर मुझे किसी को डराना हो, ठीक है, कोई बंदा अकेले रहता है उसको डराना हो, तो मैं दिखा दूं कि भाई कोविड से इतने लोगों की मौत हो रही है, इतने लोगों को कोविड हो रहा है, उसमें से इतने लोग क्या हो जा रहे हैं, मर जा रहे हैं, ठीक है। अगर इतना मैं दिखा दूं, सामने वाला डिप्रेशन में जाके भाई साहब दिमाग से मेंटली क्या हो जाए, हरास्ट हो जाए और मर जाए, ऐसा सिनेरियो हो जाए। लेकिन अगर उसे मैं वही पूरा पूरी कहानी बताऊं कि भाई इतने लोग पॉजिटिव हो रहे हैं, उसमें से इतने लोग क्या हो जा रहे हैं, रिकवर हो जा रहे हैं, मर सिर्फ इतने परसेंट ही लोग रहे हैं, तो कहेगा अबे सारे तो बच ही जा रहे हैं, कुछ लोग मर रहे हैं, मैं थोड़ी मरूंगा, कॉन्फिडेंस आ जाएगा उसके अंदर। तो यहाँ पे क्या हो सकता है, statistics can be misused, ठीक है। अलग अलग तरीके से statistics क्या करा जा सकता है, मिसयूज करा जा सकता है। एक और एग्जाम्पल से समझ सकते हो, जैसे एग्जाम्पल के लिए एक चोर है, उसको पता लग जाए कि भाई इस पूरे मोहल्ले में, ठीक है, इस पूरे एरिया में लोगों की इनकम कितनी है, ठीक है, लोगों की वेल्थ कितनी है, तो जिसके घर में वेल्थ ज्यादा रहेगी वहीं पे क्या करना स्टार्ट करेगा, वो डाका डालना स्टार्ट करेगा। तो इस चीज को क्या बोलते हैं, statistics can be misuse. Then उसके बाद बात करी जाए तो statistics results are only true on an average, ठीक है। इसका मतलब क्या है, देखो जैसे मैं एग्जांपल के लिए मान लेता हूं, हम तीन लोग हैं, ठीक है, एक तो मैं हूं मयंक, एक ए मान लेते हैं, ठीक है, ए बोले तो अंबानी, ठीक है, अंबानी जी आजकल शादी इनकी चर्चा में है ना काफी, ठीक है, और एक बी को किसी को मान लेते हैं, ठीक है। ए की जो इनकम है, मतलब मेरी जो इनकम है वो कितनी है, दस है। अंबानी बी की भी बात करी जाए तो इसकी इनकम कितनी है, दस है। अंबानी की बात करी जाए तो इनकी इनकम कितनी है, सौ है। अगर इन तीनों का एवरेज निकालते हैं तो एवरेज कितना हो जाएगा बच्चे, दस प्लस सौ प्लस दस डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। फॉर्मूला पढ़ा है ना, sum of all observations divided by number of observation. क्या हो जाएगा बच्चे, one twenty divided by three. Average income निकल के आएगी कितनी बच्चे, चालीस निकल के आएगी। आपके दिमाग में क्या चलेगा कि हर बंदा क्या कमा रहा होगा, चालीस कमा रहा होगा। statistics के अकॉर्डिंग तो यही चल रहा है ना कि ऑन एन एवरेज हर बंदा कितना कमा रहा है, चालीस कमा रहा है। बट कहानी एक्चुअल में क्या हो रही है भाई, ये दो लोग तो क्या कर रहे हैं, दस दस रुपए कमा रहे हैं। तो statistics में क्या होता है, जो रिजल्ट्स लिखे गए हैं वो कभी कभी क्या हो जाते हैं, फॉल्स भी हो जाते हैं, क्योंकि ये एवरेज पे सिर्फ ट्रू रहता है, एक्चुअल में कहानी थोड़ी सी ऊपर नीचे हो सकती है। उसके बाद सबसे लास्ट में क्या बात करी जाए, statistics laws are not exact. ये क्या होते हैं बच्चे, कभी कभी ना इनमें कई सारी अजम्पशंस लगाई जाती हैं, ठीक है। आगे चल के हम कई सारे चैप्टर में पढ़ेंगे, या मैं एक बार थोड़ा सा समझाना चाहूंगा लॉ ऑफ डिमांड या law of diminishing marginal utility में क्या होता था, बहुत सारी अजम्पशंस चलती थी ना साथ में, तब जाके लॉ सक्सेसफुल होते थे। सेम वही कहानी statistics में भी होती है। क्लियर है? तो यहां तक हमने क्या करा, statistics का first and second chapter, introduction और nature and significance of statistics, दोनों पार्ट हमने क्या कर लिए हैं यहाँ पे खत्म कर लिए हैं। अब आगे चल के क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो लाएंगे जिसमें हम क्या करेंगे, कलेक्शन ऑफ डेटा कंटिन्यू करेंगे एंड ये पूरा statistics का पोर्शन क्या करेंगे हम यहाँ पे खत्म करेंगे, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, ठीक है। एक बार जल्दी से इसको क्या करिएगा, घर जाके बैठ के दस पंद्रह मिनट में थोड़ा सा रिकैप करिएगा, ठीक है, और बताइएगा कि ये लेक्चर कितना है। अगर लेक्चर पसंद आता है, ठीक है, बढ़िया है, तो कमेंट करिएगा साथ में, ठीक है। बस आज के लिए इतना ही, ठीक है, बाय बाय।